जांच एजेंसियों का ताबड़तोड़ डंडा चल रहा है, जिससे भ्रष्टाचारियों की नींद हराम हो गई है। चाहे नेता हो या फिर अभिनेता, जांच एजेंसियों की रडार पर जो भी आता है उसकी पूरी कुंडली कुछ ही वक्त में सामने आ जाती है और उसके भ्रष्टाचार का पर्दाफाश भी जल्द हो ही जाता है। अब एक बार फिर से वही कुछ हुआ है जिससे डीएमके के मुश्किलों में इजाफा हो गया है और कई तरह के सवाल भी सुलग रहे हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं सुलगता सवाल और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह।
किस मामले में ईडी ने लिया एक्शन? कौन से नेता पर चला ईडी का डंडा? क्या है डीएमके के पूर्व नेता पर आरोप? करोड़ों की गाड़ियों को क्यों किया जब्त?
ड्रग्स और मनी लॉन्ड्रिंग मामले में प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने 6 सितंबर को बड़ी कार्रवाई की है। ईडी ने चेन्नई स्थित डीएमके के निष्कासित नेता Jaffer Sadiq और उनके कुछ सहयोगियों के खिलाफ ड्रग्स मनी लॉन्ड्रिंग मामले में 55 करोड़ रुपए से अधिक की संपत्ति जब्त की है। ईडी ने Jaffer Sadiq की 55 करोड़ से ज्यादा की संपत्तियों को अटैच किया। इसमें JSMResidency hotel, एक आलिशान बंगला और सात महंगी गाड़ियां जैसे मर्सिडीज और जगुआर शामिल है। Jaffer Sadiq डीएमके से जुड़े रहे हैं और तमिल फिल्मों के प्रोड्यूसर भी हैं। जाफर पर आरोप है कि उसने ड्रग्स के पैसे hotel बनाने, प्रॉपर्टी खरीदने और डीएमके को फंडिंग करने में लगाए। उसने इसी पैसे से फिल्में भी बनाई। ईडी ने एक बयान में कहा कि संघीय एजेंसी ने 2 सितंबर को धन शोधन रोकथाम अधिनियम यानी कि पीएमएलए के तहत 14 संपत्तियों को जब्त करने के लिए एक अंतिम आदेश जारी किया था, जिसमें JSMResidency hotel, एक आलीशान बंगला और जगुआर और मर्सिडीज जैसी सात महंगी गाड़ियां शामिल हैं।
ईडी ने जून में सादिक को किया था अरेस्ट।
ईडी ने दावा किया है कि इन संपत्तियों को आरोपियों ने आपराधिक गतिविधियों के जरिए अर्जित किया था। ईडी ने 36 साल के सादिक को जून में गिरफ्तार किया था, जबकि उसके भाई मोहम्मद सलीम को अगस्त में हिरासत में लिया गया था। तमिलनाडु में सत्तारूढ़ डीएमके ने पार्टी के एनआरआई विंग के चेन्नई पश्चिम उप संगठन और तमिल फिल्म निर्माता सादिक को फरवरी मार्च में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी कि एनसीबी द्वारा उनके नाम और ड्रग्स नेटवर्क से कथित संबंधों का उल्लेख किए जाने के तुरंत बाद पार्टी से सस्पेंड कर दिया। सादिक और उनके कथित अवैध कृत्यों से खुद को अलग करते हुए डीएमके के एक वरिष्ठ नेता ने कहा था कि पार्टी के दो करोड़ से अधिक सदस्य हैं और इसमें प्रवेश पाने वाले प्रत्येक व्यक्ति के पिछले इतिहास की जांच करना व्यवहारिक रूप से संभव नहीं है।
ईडी ने सादिक पर लगाए थे ये आरोप।
ईडी ने आरोप लगाया है कि सादिक अपने भाई सलीम और अन्य लोगों के साथ मिलीभगत करके एसयू एड्रीफ्रीन और अन्य मादक पदार्थों में छिपे हुए निर्यात में सक्रिय रूप में शामिल था। ईडी ने आरोप लगाया कि सादिक और उसके सहयोगियों ने रियल एस्टेट, फ़िल्म निर्माण, आतिथ्य और लॉजिस्टिक्स जैसे विभिन्न वैध उपक्रमों में निवेश करके अपने ड्रग संचालन से अपराध की आय को लूटा। अपराध की आय को बैंक खातों के एक नेटवर्क के माध्यम से इन निवेशों में लगाया गया था, जिसमें सादिक और उसके परिवार के सदस्यों द्वारा नियंत्रित खाते भी शामिल थे। ईडी की जाँच में पाया गया कि लॉन्चिंग फंड का इस्तेमाल सादिक, उसकी पत्नी अमीना बानो, मायदीन गनी नामक व्यक्ति और कुछ अन्य लोगों के नाम पर अचल और चल संपत्तियाँ हासिल करने के लिए किया गया था, जिनमें मोहम्मद मुस्तफ़ा एस और जमाल मोहम्मद जैसे बेनामी शामिल थे। ईडी की जाँच में पता चला है कि Jaffer Sadiq अपने भाई मोहम्मद सलीम और अन्य लोगों के साथ मिलकर एसयूडेफ्रेड्रिन और अन्य मादक पदार्थों के निर्यात और छपाने में सक्रिय रूप से एक्टिव था। वह अन्य व्यक्तियों और रिश्तेदारों के साथ कई फर्मों, संस्थाओं, कंपनियों का निदेशक भागीदार है। इसका इस्तेमाल अपराध की आय को चैनलाइज करने के लिए किया गया। ईडी के मुताबिक इस पूरे सेटअप का इस्तेमाल अवैध ड्रग तस्करी के होने वाली आय को रूट करने के लिए किया गया था। इसलिए Jaffer Sadiq को ईडी ने 26 जून 2024 को गिरफ़्तार किया और उसके भाई मोहम्मद सलीम को 12 अगस्त को गिरफ़्तार किया गया।
कहां कहां खपाई अवैध आय?
ईडी की जाँच में यह भी पता चला है कि Jaffer Sadiq और उसके सहयोगियों ने अपने ड्रग कारोबार से प्राप्त अपराध की आय को रियल एस्टेट, फ़िल्म निर्माण, हॉस्पिटलिटी और लॉजिस्टिक्स सहित कई वैध उपक्रमों में निवेश किया था। बताया जा रहा है कि बैंक खातों के एक नेटवर्क के माध्यम से निवेशों में रकम को शामिल किया गया था, जिसमें सादिक और उसके परिवार के सदस्यों के खाते भी शामिल थे। उन्होंने अवैध नकदी को जमा किया, फाइनेंसरों के ज़रिए से स्वीकृत किया और आर्थिक विवरणों में असुरक्षित लोन के रूप में इसे दर्ज करा दिया।
कौन है पूर्व डीएमके सदस्य Jaffer Sadiq?
नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी कि एनसीबी ने 2000 करोड़ से अधिक के अंतर्राष्ट्रीय ड्रग्स तस्करी रैकेट की जाँच के सिलसिले में द्रविड़ मुनेत्र कषगम के पूर्व पदाधिकारी Jaffer Sadiq को गिरफ़्तार किया। सूत्रों ने बताया कि जल्द ही एनसीबी के इस मामले का संज्ञान लेकर रैकेट की जाँच के लिए मनी लॉन्ड्रिंग का मामला दर्ज किया जाएगा। एनसीबी के उप महानिदेशक ज्ञानेश्वर सिंह ने बताया कि 36 साल के सादिक को खुफिया जानकारी के आधार पर दिल्ली से गिरफ़्तार किया गया। वह भारत से ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और मलेशिया में फैले अंतर्राष्ट्रीय एस्यूडोफेड्राइन तस्करी रैकेट का मास्टरमाइंड और सरगना है।
सादिक को तस्करी से मिलता है कट।
एनसीबी अधिकारियों के मुताबिक सादिक को मादक पदार्थों की तस्करी से प्रति किलोग्राम एक लाख रुपए कट यानी कि कमीशन मिलता था। उसने ड्रग्स तस्करी से अर्जित धन को फ़िल्म निर्माण, रियल एस्टेट सहित अन्य कारोबार में लगाया।
उसने चेन्नई में एक hotel भी बनाया। इतना ही नहीं, जब ज्ञानेश्वर सिंह से पूछा गया कि क्या कोई राजनेता एजेंसी की जांच के दायरे में है, तो उन्होंने कहा कि हम इस मामले की गहनता से जांच करेंगे। इस बीच सूत्रों ने बताया कि इस मामले में एक हाई प्रोफाइल द्रमुक नेता को जल्द ही पूछताछ के लिए एनसीबी द्वारा बुलाया जा सकता है। सादिक तमिल और हिंदी फिल्म उद्योग से जुड़ा रहा है, इसे लेकर भी जांच चल रही है। राजनीतिक फंडिंग के कुछ मामले भी जांच के दायरे में है। वहीं एनसीबी के उप महानिदेशक ने कहा कि सादिक, जिसका पूरा नाम Jaffer Sadiq अब्दुल रहमान है, फरवरी में इस मामले में एजेंसी द्वारा दिल्ली में छापे मारे जाने के बाद फरार हो गया था। गिरफ्तारी से पहले वह चेन्नई से तिरुअनंतपुरम, मुंबई, पुणे, अहमदाबाद और जयपुर तक ठिकाना बदलता रहा। एनसीबी ने पूछताछ के बाद उसे दिल्ली से गिरफ्तार किया। ड्रग्स रैकेट में नाम आने के बाद द्रमुक ने सादिक को पिछले दिनों पार्टी से निकाल दिया था।
एनसीबी ने फरवरी में दिल्ली में की थी छापेमारी।
ज्ञानेश्वर सिंह ने कहा कि सादिक ने एनसीबी को बताया कि वह द्रमुक की एनआरआई शाखा का चेन्नई पश्चिम क्षेत्र का ऑर्गेनाइजर था। पिछले महीने एनसीबी ने तमिलनाडु से तीन लोगों को गिरफ्तार किया था। दिल्ली के बसई दारापुर इलाके में सादिक की कंपनी एवेंटा के गोदाम पर छापेमारी के दौरान 50 किलोग्राम मादक पदार्थ बनाने वाला रसायन भी जब्त किया गया था। उन्होंने कहा कि
ऑस्ट्रेलियाई और न्यूजीलैंड के अधिकारियों से साल 2023 के अंत में मिली इस खुफिया सूचना के आधार पर दिल्ली पुलिस के साथ एनसीबी ने तलाशी ली थी कि सूखे नारियल के पाउडर मिश्रित फूड पाउडर में बड़ी मात्रा में स्टूडियो एफेड्राइन छिपाकर भारत से तस्करी कर विदेश में भेजा जाता है।
एनसीबी ने बयान में कहा कि यूएसडीए यानी कि ड्रग्स एनफोर्समेंट एडमिनिस्ट्रेशन के इनपुट से संकेत मिलता है कि इन खेपों को राष्ट्रीय राजधानी से भेजा जाता था।
तीन सालों में स्यूडो एफेड्राइन की कितनी खेप भेजी गई?
एनसीबी ने दावा किया कि गिरफ्तार किए गए तीन व्यक्तियों और सादिक ने बताया कि पिछले तीन सालों में इस रसायन की कुल कुल 45 खेप भेजी गई थी, जिसमें लगभग 3500 किलोग्राम ये रसायन था, जिसकी कीमत एनसीबी के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय बाजार में 2000 करोड़ रुपए से अधिक है। एनसीबी स्यूडो एफेड्राइन के स्रोत का पता लगाने के लिए सादिक की तलाश कर रही थी। हाल ही में चेन्नई में उसके परिसर पर छापा भी मारा था। सूत्रों के अनुसार विदेशों में कई स्थानों पर अन्य मादक पदार्थ केटामाइन की तस्करी से जुड़े 2019 के सीमा शुल्क विभाग के मामले में भी सादिक का नाम सामने आ चुका था। इस बीच विपक्षी अन्ना द्रमुक ने आरोप लगाया कि द्रमुक शासन में तमिलनाडु मादक पदार्थों के अड्डे में बदल गया है। इस रसायन अत्यधिक नशे की लत वाला मादक पदार्थ है। मेथमफेटामाइन नामक ड्रग बनाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। एनसीबी सूत्रों के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय बाजार में एक एक पांच करोड़ रुपए प्रति किलोग्राम के बीच बिकती है।
ईडी ने जब्त की 834 करोड़ रुपए की संपत्ति।
वहीं दूसरी तरफ हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने 30 अगस्त 2024 को ईडी की तरफ से लगाए गए भ्रष्टाचार के आरोपों का खंडन किया। सरकारी एजेंसी ने 834 करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त की है। ईडी की कार्रवाई का जवाब देते हुए हुड्डा ने कहा कि पुराना मामला है, मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है। ईडी ने चार सौ एक दशमलव छह पांच एकड़ की अचल संपत्तियां जब्त की है, जिसकी वैल्यू 834 करोड़ रुपए से ज्यादा है। ये एमआर इंडिया लिमिटेड यानी कि 501 करोड़ रुपए और एमजीएफ डेवलपमेंट लिमिटेड यानी कि 332 करोड़ रुपए की है। हरियाणा के गुरुग्राम जिले और दिल्ली के 20 गांव में स्थित ये संपत्तियां भूमि घोटाले के अंतर्गत चल रही जांच के तहत कुर्क की गई है। यह जांच सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी कि सीबीआई की तरफ से Hooda department of town and country planning यानी कि डीटीडीसी के तत्कालीन डायरेक्टर त्रिलोक चंदा गुप्ता और एमआर एमजीएफ लैंड लिमिटेड सहित अन्य के खिलाफ दर्ज की गई एफआईआर के बाद शुरू की गई है। यानी कुल मिलाकर भ्रष्टाचारियों पर जांच एजेंसियों की नकेल कसती जा रही है। सुलगता सवाल में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।